Welcome to Info Trade. तो साथियों, एक नई वैकेंसी निकल कर आई है, आपका मन पसंदीदा ब्रांड। यहां से हर वक्त हर दो तीन महीने वैकेंसी निकल कर आती है। तो मैं हूं सीधा कहां, भारतीय टकसाल वैकेंसी की तरफ। तो यहां से वैकेंसी निकल कर आई है हैदराबाद तेलंगाना की तरफ से, तो इंडियन GOVERNMENT MINT की तरफ। चलिए बात करते हैं एडवर्टाइज नोटिस की तरफ की। तो डेट आप देख सकते हैं कब की है, दो नौ दो हजार तेईस की आपकी ऑफिशियल डेट है। तो यहां पर टेक्नीशियन पोस्ट पर वैकेंसी निकल कर आई है। आप देख सकते हैं कि ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट होगी, कंपनी की वेबसाइट ये है। तो इस पर आप ऑफिशियल जाके आप अपडेट ले सकते हैं कि क्या इसमें अप एंड डाउन्स आए हैं। तो मैं सीधा ले चलता हूं और आपको कैसे फॉर्म फिल करने पड़ेंगे, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ इसमें फिल करने पड़ेंगे। मोड ऑफ एप्लीकेशन की बात करते हैं तो ये लिंक है। ब्रीफ इंस्ट्रक्शंस चाहते हैं तो यहाँ आपको ये पढ़ना पड़ेगा। पीडीएफ बहुत बड़ी है, पच्चीस तीस पेज की पीडीएफ है, बट मैं आपको इसमें जो शॉर्ट और मेन बात है केवल वही फोकस कराऊंगा आपको। डिटेल एडवर्टाइजमेंट वेबसाइट कब होगा, दोनों होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक स्टार्ट कब से होगा, दोनों से होगा। लास्ट डेट क्या होगी, एक दस होगी। पेपर की डेट कब होगी, अक्टूबर नवंबर में आपके पेपर की डेट भी हो जानी चाहिए। चलिए जी, हेल्पलाइन की अगर बात करते हैं, कुछ क्वेरी चाहिए तो ये इसका ऑफिशियल वेब लिंक है, आप इस पर कर लीजिएगा। चलो तो सीधा मैं ले चलता हूं, पूरे भारत के स्टूडेंट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। चलिए डिटेल एडवर्टाइजमेंट की बात करते हैं। तो यहां जो वैकेंसी निकल कर आई है, किस किस पोस्ट पर आई है आप देख सकते हैं। क्या जी पोस्ट कोड कितने हैं हमारे, पोस्ट कोड टोटल बारह हैं। जैसे बात करते हैं फाउंड्री मैन की आई है, ठीक है, बात करते हैं फिटर, इलेक्ट्रिशियन, तो सभी के पोस्टों पर वैकेंसी निकल कर आई है, आप देख सकते हैं। फिटर के लिए भी है इसमें, इलेक्ट्रिशियन के लिए भी है, वेल्डर के लिए भी, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट, प्लम्बर हो गया, मशीनिस्ट हो गया, टर्नर हो गया, तो सभी के लिए वैकेंसी निकल कर आई है। आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग जिसमें आप आते हैं, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी, तो इसमें आप देख लीजिएगा किस किस ट्रेड में आप आते हैं और किस किस आपका वो, वो है, ठीक है। एब्रीविएशन की बात करते हैं तो यहाँ ये पूरा आपका एब्रीविएशन होगा। जैसे फिटर की बात करते हैं तो फिटर में ये होना चाहिए, इलेक्ट्रिशियन में ये होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात करते हैं तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें कुछ ज्यादा मांगा नहीं है, सिंपल ITI ही मांगा हुआ है। पे स्केल की अगर बात करें तो इतना पे स्केल आपको होगा थर्ड पीआरसी के अकॉर्डिंग। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करते हैं तो इंडिया, नेपाल, भूटान सभी तक के निवासी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, आउट ऑफ इंडिया भी। एज लिमिट की बात करते हैं तो एज ग्रुप अट्ठारह से पच्चीस होगा, जनरल वालों के लिए होगा, ये इतने के लिए होगा, और lower limit date of birth इतनी होनी चाहिए। तो इसमें आप, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। और एक से बारह जूनियर टेक्नीशियन के लिए जो एक से बारह पद हैं उन सभी के लिए ये होगा, ठीक है। तो जनरल ओबीसी वाले हैं तो इतनी क्या होगी, upper limit date of birth इतनी होनी चाहिए आपकी। तो इसमें देख लीजिएगा कहां कहां क्या क्या मांगा हुआ है। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो वही GOVERNMENT रूल्स के अकॉर्डिंग जितना होता है, एससी एसटी को पांच साल के लिए, ओबीसी वालों के लिए तीन साल के लिए, तो इसमें आप देख लीजिएगा। ओके, चलो बात करते हैं सीधा कहां इसकी हम Special note for all the candidate, यहाँ करते हैं किसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन, क्योंकि सबसे मेन बड़ा हथियार इसमें यही ही यही है। और सब में एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों को प्राथमिकता दी गई है। मैं किसी एक फॉर्म को फिल उठाता हूं और सब कुछ वही होगा। जैसे post code number zero six junior technician fitter की बात करते हैं तो फुल टाइम ITI सर्टिफिकेट होना चाहिए एनसीवीटी एससीवीटी दोनों में, किस किस में, फिटर में, मिल लाइन मेंटेनेंस और मैकेनिक में। तो देख लीजिएगा एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों को प्राथमिकता दी गई है, ITI इसमें होनी चाहिए दोनों तरफ से। चलो जी, चाहे एनसीवीटी से हो चाहे आपके एससीवीटी से हो। तो यहां तो ये बात हुई वैकेंसी की, बट प्रिपरेशन कैसे करें, क्योंकि कुछ विभाग ऐसे हैं जो हर दूसरे तीसरे महीने में आपकी वैकेंसी को रिलीज करते ही रहते हैं। तो इसी के अगर आप वैकेंसी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन पर फाउंडेशन बैचेस के नाम से कोर्सेज अपलोड है, रिकॉर्डेड बैच आपको मिल जाएगा, सारी क्लासेस उसमें मिलती हैं आपको। तो वहां जाके आप ट्रेड थ्योरी हो गया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके हो गया, तो सभी की क्लासेस को आप यूजफुल होगी, ठीक है। तो यहां से आपको इसमें इतना मिल जाता है। चलिए जी, बात करते हैं इसकी आगे की। अगर हम बात करें इसकी तो आप देख लीजिएगा क्या क्या इसमें मांगा हुआ है अपने लेवल के अकॉर्डिंग। अगर हम बात करते हैं इसकी किसकी, तो इसमें अगर बात करें हम पेपर की कि सर पेपर में क्या क्या आएगा, तो ये पीडीएफ साथियों बहुत बड़ी है, तो मैं आपको जो शॉर्ट चीजें ऐसे बस वही बताता हूं, क्योंकि इसमें फिर आप अगर पूरी पीडीएफ पढ़ेंगे तो ये बहुत आपको डिस्टर्बेंस डिस्टर्बेंस क्रिएट करके देगा, ठीक है। चलो एक मिनट रुकिए, मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूं, मैं आपको इसका परफॉर्मा दिखाना चाहता हूं जिसमें क्या क्या आएगा आपको देख सकते हैं। चलो जी, तो अब बात करते हैं किसकी, name of post code. Syllabus की अगर बात करते हैं, क्योंकि सिलेबस जो है वो बहुत बड़ा मेन हथियार होता है, तो देख लीजिएगा ये सभी पोस्ट कोड्स के लिए आपका सिलेबस होगा एक से लेकर बारह तक। तो टोटल इसमें कितने ड्यूरेशन मिलेगा आपको, डेढ़ घंटे का मिलने वाला है। General ability test, awareness, basic language skill, ये तो सब कितने नंबर का आएगा, तीस क्वेश्चन होंगे, मैक्सिमम तीस नंबर का होगा। टेक्निकल पार्ट बी जो होगा, टेक्निकल सब्जेक्ट वो कितने का होगा आपका, नंबर क्वेश्चन साठ होंगे, जो कि कितने होंगे, एक सौ बीस होंगे, यानी एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। टोटल मार्क्स कितने होंगे आपके, डेढ़ सौ होंगे, और इसमें आपकी साठ मिनट मिलेगी, ठीक है। तो दो फेज में पेपर होगा, पार्ट ए और पार्ट बी में। तो पार्ट ए में तीस क्वेश्चन है, तीस में तीस मार्क्स के मिलेंगे, और इसमें आपको ड्यूरेशन भी तीस मिनट की मिलने वाली है, ठीक है। तो इसको अच्छी तरह समझेगा, और यही क्या है, सबसे बड़ा मेन हथियार है आपके लिए। तो जनरल अवेयरनेस के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन ये होगा, ओबीसी एससी एसटी वालों के लिए होगा। इंपॉर्टेंट नोट क्या है, there shall be no separate qualifying marks part A part B of the online examination, however each candidate will have to secure minimum overall score as detailed below. इसका मतलब क्या है कि कोई भी अलग से आपको पार्ट ए में पार्ट बी में कोई मार्क्स सिक्योर नहीं करने। टोटल अगर आप जनरल के स्टूडेंट हैं तो पार्ट ए और पार्ट बी में मिला के आपके टोटल 55% होनी चाहिए। ऐसा नहीं पार्ट ए में आपकी 50% है और पार्ट बी में आपकी 1% है, तो भी आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मिनिमम परसेंटेज जनरल वालों के लिए 55% रखी गई है, ठीक है। तो यहां से जो इंपॉर्टेंट अपडेट थी वो मैंने आपको बता दी है। तो अधिक जानकारी के लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं सीधा का आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक best of luck to all of you. Hello, हाँ भैया।